नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है पंद्रह मार्च, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बीपीएससी अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा से जुड़ा अहम नोटिस जारी। एच तीन एन टू वायरस को लेकर डॉक्टर दिवाकर तेजस्वी ने कही बड़ी बात। इंटरमीडिएट प्रोत्साहन योजना के रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ी आगे। राज्य में बनेंगे इक्यानवे health and wellness centre. W T C final की तैयारी को लेकर रोहित शर्मा ने किया खुलासा। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सी पी सी बी में एक सौ तिरसठ पदों पर निकली vacancy. Central pollution control board के द्वारा क्लर्क समेत एक सौ तिरसठ रिक्त पदों के लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो उम्मीदवार के लिए मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक की डिग्री हासिल होना अनिवार्य है। इसके अलावा विभिन्न पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध है। बता दें कि आवेदन की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन है, जिसकी अंतिम तारीख इकतीस मार्च दो हजार तेईस तक निर्धारित की गई है। आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवार सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के आधिकारिक website W W W dot C P C B dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बीपीएससी अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा से जुड़ा अहम नोटिस जारी। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बीपीएससी अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा के आंसर की को लेकर अभ्यर्थियों के लिए एक अहम नोटिस जारी किया गया है। बता दें कि जारी किए गए नोटिस के अनुसार अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के सामान्य अध्ययन विषय के औपबंधिक उत्तर अठारह फरवरी दो हज़ार तेईस को और अंतिम आंसर की चार मार्च दो हज़ार तेईस को आयोग की वेबसाइट पर जारी किया जा चुका है, जिस पर दोबारा आपत्तियां मांगने पर कुछ अभ्यर्थियों की ओर से आपत्तियां प्राप्त हुई है। इसके साथ ही आयोग ने यह भी कहा है कि जिन अभ्यर्थियों ने अठारह फरवरी को जारी आंसर की पर आपत्तियां दर्ज कराई थी, ऐसे अभ्यर्थी पुनः प्राप्ति आपत्तियों की समीक्षा के लिए आयोग कार्यालय में सोलह मार्च दो हज़ार तेईस को विषय विशेषज्ञ की बैठक में विचार विमर्श के लिए साक्ष्य के साथ उपस्थित रहे। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पैतृक आवास के बारे में। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का पैतृक आवास बिहार राज्य के siwan जिले में स्थित है। यह siwan जिले में घूमने वाली मुख्य जगह है। यह siwan जिले के जीरादेई में स्थित है। यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का पैतृक घर देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की मूर्ति भी देखने के लिए मिलती है। यह जगह भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा संरक्षित है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि भारत रत्न से भी सम्मानित किए गए हैं। यहाँ पर साधारण सा घर बना हुआ है। इस घर में आप बहुत सारी वस्तुओं का संग्रह देख सकते हैं। आप यहाँ पर आकर उनका घर देख सकते हैं और उनके बारे में बहुत कुछ जानकारी हासिल कर सकते हैं। बता दें कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पैतृक आवास के रखरखाव का जिम्मा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी ए एस आई को दिया गया है।
H three N two virus को लेकर डॉक्टर दिवाकर तेजस्वी ने कही बड़ी बात। इन दिनों H three N two virus की खबरें मीडिया की सुर्खियों में बन रही है। Bihari news से साक्षात्कार के दौरान डॉक्टर दिवाकर तेजस्वी ने बताया कि यह वायरस कोरोना इतना प्रभावी नहीं है। इस वायरस से लोगों के मौत के आंकड़े कम है, लेकिन इसका फैलाव बहुत तेजी से हो रहा है। इस दौरान डॉक्टर तेजस्वी ने बताया कि लोगों को भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचने की जरूरत है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि हमें मास्क लगाना चाहिए और हाथों को अच्छे से धोने की जरूरत है। जिन व्यक्तियों में फ्लू यानी कि सर्दी खांसी जैसे लक्षण है, उन्हें घर में रहने की जरूरत है। बच्चों, गर्भवती महिलाओं, कैंसर रोगी, बी पी शुगर के मरीजों को इन दिनों ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। इस तारीख तक जारी हो सकते हैं बिहार बोर्ड दसवीं के नतीजे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा बिहार बोर्ड दसवीं के नतीजे को जल्द ही जारी किया जा सकता है। बता दें कि दसवीं का एग्जाम देने वाले स्टूडेंट बिहार बोर्ड की official website Bihar board online dot Bihar government dot in पर जाकर रिजल्ट चेक कर सकते। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बिहार बोर्ड के दसवीं का रिजल्ट मार्च के आखिरी हफ्ते या अप्रैल के पहले हफ्ते में जारी किया जा सकता है। हालांकि अब तक इसको लेकर बोर्ड की ओर से कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है। वहीं रिजल्ट जारी होने के बाद स्टूडेंट करीब दस दिनों के बाद स्कूल से अपने मार्कशीट को कलेक्ट कर सकते हैं। बीजेपी विधायक लखेंद्र कुमार रोशन को स्पीकर ने इस कारण से दो दिनों के लिए किया निलंबित। बीते दिन यानी कि सोमवार को बिहार विधानसभा के नौवें दिन बीजेपी विधायक लखेंद्र कुमार रोशन को स्पीकर के द्वारा दो दिनों के लिए सदन की कार्यवाही से निलंबित कर दिया गया है। दरअसल लखेंद्र कुमार रोशन को बिहार विधानसभा में प्रश्नकाल के दौरान माइक तोड़ने के आरोप में सस्पेंड किया गया है, जिसको लेकर संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी के द्वारा निलंबन का प्रस्ताव दिया गया था, जिसे बहुमत से पारित कर दिया गया। दरअसल बीते दिन के कार्यवाही में लखेंद्र कुमार रोशन के द्वारा समाज कल्याण विभाग से जुड़े एक सवाल पर माइक तोड़ दिया गया था, जिसके बाद स्पीकर के द्वारा चेतावनी देते हुए सदन को दो बजे तक स्थगित कर दिया गया था। लेकिन भोजनावकाश के बाद जब सदन की कार्यवाही शुरू हुई तो स्पीकर ने विधायक को खेद व्यक्त करने को कहा, जिसका नेता प्रतिपक्ष ने विरोध किया। वहीं आरोपी विधायक ने खेद व्यक्त करने से मना कर दिया, जिसके बाद ही स्पीकर के द्वारा उन्हें दो दिनों के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। patna से purnea की दूरी चंद घंटे में होगी पूरी। बहुत जल्द ही बिहार की राजधानी patna से purnea जाने वाले लोगों को सफर आसान होने वाला है। बता दें कि बिहार का अपना पहला patna purnia ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के लिए डी पी आर बनाने की अनुमति दे दी गई है और साथ ही मंत्रालय के द्वारा डी पी आर को बनाने को लेकर एजेंसी भी तय कर लिया गया है। बता दें कि इस एक्सप्रेसवे के निर्माण हो जाने से patna से purnea की दूरी छह से सात घंटे से घटकर तीन से चार घंटे में हो जाएगी। मालूम हो कि इस एक्सप्रेसवे कंट्रोल वाले ग्रीन फील्ड फोर लेन सड़क का निर्माण दो सौ पंद्रह किलोमीटर लंबा होगा और इसका निर्माण भारतमाला फेज दो प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सड़क patna में कच्ची दरगाह बिद्दुपुर पुल से शुरू होते हुए samastipur के दलसिंह सराय, रोशा, saharsa, सिमरी, बख्तियारपुर, उदाकिशुनगंज होते हुए purnea पहुंचेगी।
बिहार के इस युवा ने किया कुछ ऐसा, बनेगी फिल्म। यह बात तो कई बार सिद्ध हो चुका है कि बिहार का युवा किसी से कम नहीं है। वहीं ताजा मामला बिहार के एक युवा वैज्ञानिक का है। हम बात कर रहे हैं बिहार के बनाना बॉय के नाम से पहचाने जाने वाले प्रसिद्ध भागलपुर जिले के नौगछिया निवासी गोपाल के बारे में, जिसने केवल तेरह वर्ष की उम्र में केले के पेड़ से बिजली पैदा कर दी थी। इसके साथ उन्होंने केले के पेड़ से पल्प तैयार कर थाली का निर्माण भी किया। वहीं फिलहाल वे सिंगल यूज प्लास्टिक पर भी काम कर रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनके द्वारा किए गए आविष्कार को न केवल प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा सराहा गया, बल्कि दो हज़ार सत्रह में अहमदाबाद स्थित इनोवेटिव फाउंडेशन भी भेजा गया था। इसके साथ ही केवल उन्नीस वर्ष की उम्र में इन्होंने तीन बार नासा के ऑफर को ठुकरा दिया था। इन्हीं वजहों के कारण बहुत जल्दी गोपाल जी के बायोपिक पर बॉलीवुड के बड़े डायरेक्टर फिल्म बनाने जा रहे हैं, जिसका नाम बनाना बॉय रखा जा सकता है। डी आर सी सी कर्मियों की शुरू हुई राज्यव्यापी हड़ताल। बीते दिनों यानी कि मंगलवार से जिला निबंधन परामर्श केंद्र एवं बिहार राज्य शिक्षा वित्त निगम के राज्य भर के कर्मी राज्य सरकार से अपने पांच सूत्री मांगों को लेकर चार दिवसीय हड़ताल पर चले गए हैं। बता दें कि इन कर्मियों के द्वारा जिन पांच सूत्री मांगों को लेकर हड़ताल किया गया है, वे चौधरी कमेटी की अनुशंसा को लागू करने, मानदेय वृद्धि, ऐच्छिक स्थानांतरण, अनुकंपा का लाभ एवं एक माह की सुरक्षित जमा राशि को वापस करने का मुद्दा शामिल है। मालूम हो कि इन कर्मियों के द्वारा चरणबद्ध रूप से कार्यालय, जिला मुख्यालय एवं राज्य मुख्यालय में कलमबंद धरना प्रदर्शन आदि का आयोजन किया जाना है। डी आर सी सी कर्मियों का कहना है कि अगर सरकार और विभाग के द्वारा उनकी मांगों को पूरा नहीं किया जाता है तो वे सभी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने के लिए विवश हो जाएंगे। पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi आज सी बी आई कोर्ट में होंगी पेश। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की पत्नी और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री आज सी बी आई की कोर्ट में पेश होने वाली है। दरअसल सी बी आई कोर्ट में उनकी पेशी रेलवे में जमीन के बदले नौकरी मामले को लेकर होने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर सी बी आई के द्वारा लालू यादव, पत्नी Rabri Devi समेत कुल सोलह आरोपितों के खिलाफ समन जारी किया गया है। वहीं इससे पहले छह मार्च को यानी कि सोमवार को सी बी आई के अधिकारियों के द्वारा बिहार की राजधानी patna स्थित राबड़ी आवास में पहुंचकर Rabri Devi से पूछताछ भी की गई थी। मालूम हो कि आज सी बी आई के सामने पेश होने के लिए Rabri Devi बीते दिन ही patna से दिल्ली के लिए रवाना हो गई थी। Darbhanga AIIMS की जमीन पर सवाल। बीते दिन बिहार विधानसभा में Darbhanga AIIMS की जमीन को लेकर कांग्रेस सदस्य प्रेमचंद्र मिश्रा के द्वारा सवाल उठाया गया। उन्होंने कहा कि सरकार के द्वारा Darbhanga AIIMS के लिए जिस जमीन का चयन किया गया है वह गलत जगह पर है। उन्होंने बताया कि वहां जमीन सड़क से अट्ठाईस फीट नीची है, वहां हमेशा जल जमाव रहता है, जिस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जवाब देते हुए कहा कि वह बहुत अच्छी जगह है। उन्होंने कहा कि आप सभी पूर्व स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे को लेकर हमारे साथ चलिए और उस जमीन का निरीक्षण कर लीजिए, क्योंकि मंगल पांडे सबसे अधिक समय तक स्वास्थ्य मंत्री रह चुके हैं। इसके साथ ही नीतीश कुमार ने कहा कि patna के बाद सबसे पुराना दरभंगा है, इसलिए वहां भी एम्स बनना चाहिए। इस एम्स का निर्माण डेढ़ सौ एकड़ जमीन में किया जाएगा।
इंटरमीडिएट प्रोत्साहन योजना के रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ी आगे। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत मुख्यमंत्री इंटरमीडिएट उत्तीर्ण बालिका प्रोत्साहन योजना के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि को आगे बढ़ाकर इकतीस मार्च तक कर दिया गया है। यानी कि अब वैसे इंटरमीडिएट उत्तीर्ण अविवाहित छात्राएं जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है उनके पास इकतीस मार्च तक का आखिरी समय है। बता दें कि इस रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया में दो हजार इक्कीस में उत्तीर्ण छात्राएं भी शामिल होंगी। मालूम हो कि इस योजना के तहत इंटरमीडिएट उत्तीर्ण अविवाहित छात्राओं को सरकार की ओर से दस दस हजार रुपए दिए जाते हैं। वहीं योग्य छात्राएं इसके लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए ई कल्याण पोर्टल पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकती हैं, क्योंकि रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि खत्म हो जाने के बाद उन्हें दोबारा यह मौका नहीं दिया जाएगा। बिहार में बारिश का अलर्ट। राज्य में बढ़ते तापमान और गर्मी के बीच मौसम को लेकर एक अच्छी खबर सामने आई है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट के द्वारा बिहार समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में बूंदाबांदी और हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। बता दें कि स्काईमेट के मुताबिक बिहार में भी सोलह मार्च दो हज़ार तेईस से मौसम बदलेगा। राज्य के दक्षिणी भाग और उत्तर पश्चिम भागों में के एक दो स्थानों पर गरज के साथ हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। ताजा मौसम की बात करें तो राज्य के अधिकतम तापमान में अगले तीन दिन कोई खास बदलाव आने की संभावना नहीं है। वहीं मध्य प्रदेश में भी सत्रह मार्च तक तेज हवाओं के साथ बारिश और ओलावृष्टि देखने को मिलेगी। I am D patna के वरिष्ठ मौसम विज्ञानी आशीष कुमार की तरफ से जारी जानकारी के मुताबिक रबी की फसल पक गई है तो सत्रह मार्च से पहले इसकी कटाई कर ले। फिल्म are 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 में muzaffarpur की संस्कृति नंदा ने किया ये काम। ऑस्कर जीतने वाली राजा राजमौली की फिल्म are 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 में बिहार की बेटी ने भी अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। बता दें कि हम जिसकी बात कर रहे हैं वह संस्कृति नंदा है, जो बिहार के muzaffarpur शहर की रहने वाली है। संस्कृति नंदा ने इस फिल्म are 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 में विजुअल इफेक्ट का काम किया है। दरअसल वह इस फिल्म के लिए काम कर रहे तकनीशियनों की टीम में शामिल थे। इससे पहले भी संस्कृति नंदा ने दो हज़ार अठारह में हॉलीवुड फिल्म ब्लड रनर दो हज़ार उनचास में विजुअल इफेक्ट का काम कर चुकी हैं। मालूम हो कि इस फिल्म को भी ऑस्कर अवार्ड से नवाजा गया था। बता दें कि संस्कृति नंदा ने अपना ग्रेजुएशन दिल्ली से पूरा किया और फिर एनिमेशन का कोर्स किया। इसके बाद दिल्ली में ही एक कंपनी में काम करने लगी, लेकिन छह वर्ष पहले संस्कृति नंदा ने हॉलीवुड फिल्मों का काम करने वाली कंपनी डबल निगेटिव ज्वाइन किया था। राज्य में बनेंगे इक्यानवे health and wellness centre. Bihar चिकित्सा सेवाएं आधारभूत संरचना निगम लिमिटेड यानी कि B M S I C L के द्वारा राज्य के सात जिलों के इक्यानवे प्रखंडों में स्वास्थ्य उपकेंद्र बनाने को लेकर टेंडर जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस निर्माण कार्य को नियमानुसार चयनित एजेंसियों के द्वारा नौ से पंद्रह महीने के अंदर पूरा कर लिया जाएगा। मालूम हो कि स्वास्थ्य उपकेंद्र के निर्माण को लेकर चरणावर तरीके से एजेंसी के चयन प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के जिन जिलों में स्वास्थ्य उपकेंद्र का निर्माण किया जा रहा है उनमें अररिया, बेगूसराय, jamui, jehanabad, कटिहार, samastipur व muzaffarpur शामिल है। बता दें कि इन सभी विधानसभा क्षेत्रों में पांच पांच नए हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर और एक अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खोले जाएंगे।
लखेंद्र पासवान के निलंबन पर बीजेपी के लगाए आरोपों पर बोले सुधाकर सिंह। बीते दिन बिहार विधानसभा की कार्यवाही में विधायक लखेंद्र पासवान के निलंबन को लेकर बीजेपी के द्वारा जमकर धरना प्रदर्शन किया गया और साथ ही सरकार पर आरोप भी लगाए गए, जिसके बाद बीजेपी के द्वारा लगाए गए इस आरोप को लेकर आरजेडी विधायक सुधाकर सिंह के द्वारा कहा गया कि बीजेपी बजट सत्र की शुरुआत से ही सदन चलने नहीं देना चाहती है। उन्होंने कहा कि पहले बीजेपी विधायक खुद सदन में माइक तोड़ते हैं और फिर बाहर आकर धरना प्रदर्शन करते हैं। उन्हें जो कुछ भी करना है वे सदन के अंदर आकर कर सकते हैं। सत्ता पक्ष के खिलाफ लगातार बीजेपी के द्वारा गलत बयानबाजी की जा रही है, लेकिन उन्होंने सदन के अंदर माइक तोड़कर सारी सीमा पार कर दी। सदन की संपत्ति को नुकसान पहुंचाना कहीं से भी ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि बीजेपी को समझना होगा कि उन्हें अपनी बातों को रखने के लिए संसदीय प्रणाली में जो प्रावधान है उसका ही इस्तेमाल करना है। H three N two virus को लेकर राजद ऑफिस में बिना मास्क के नो एंट्री। बिहार में H three N two virus के संक्रमण को लेकर चिंता इतनी बढ़ती जा रही है कि अब इसका असर स्वास्थ्य मंत्री की पार्टी पर भी देखने को मिल रहा है। बता दें कि आरजेडी कार्यालय में H three N two virus को लेकर सभी लोग काफी अलर्ट मोड में आ गए हैं। मालूम हो कि स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी किए गए गाइडलाइन को देखते हुए राजद प्रदेश ऑफिस में एंट्री को लेकर नए नियम जारी कर दिए गए हैं। दरअसल राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के द्वारा इस वायरस को लेकर सभी को सावधानी बरतने की बात कही गई है और साथ ही यह भी दिशा निर्देश दिया गया है कि प्रदेश ऑफिस में आने वाले लोगों को बिना मास्क के एंट्री नहीं मिलेगी। यानी कि अब अगर कोई राजद कार्यालय में प्रवेश पाना चाहता है तो उसे मास्क लगाना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि राज्य सरकार के द्वारा जो भी गाइडलाइन जारी किए गए हैं उसका भी सख्ती से पालन किया जाना चाहिए। ट्वीट कर ललन सिंह ने पीएम मोदी से पूछा यह सवाल। इन दिनों ईडी और सीबीआई के द्वारा जमकर छापेमारी का काम किया जा रहा है। एक तरफ जहां ईडी और सीबीआई के द्वारा दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के खिलाफ छापेमारी की गई, तो वहीं दूसरी ओर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव और उनके परिवार के लोगों के खिलाफ रेड की गई। वहीं अब इस रेड को लेकर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह उर्फ राजीव रंजन सिंह के द्वारा प्रधानमंत्री मोदी से सवाल पूछते हुए उन पर हमला किया गया है। दरअसल उन्होंने ट्वीट कर पीएम मोदी के द्वारा दिए गए भाषण का एक वीडियो शेयर किया और लिखा गया कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आपका भाषण है, क्या दो हज़ार चौबीस का चुनाव वास्तव में सीबीआई और ईडी लड़ेगी? हो सकता है, क्योंकि आपकी सरकार ने प्रतिवर्ष दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देने के बदले नियुक्ति पर रोक लगाई और महंगाई पर चर्चा न हो, इससे ध्यान भटकाने की भरपूर कोशिश हो रही है। देश की जनशक्ति सब देख रही है। दो हज़ार चौबीस में जनता जवाब देगी, देश भाजपा मुक्त होगा। लखेंद्र कुमार रोशन के निलंबन पर सम्राट चौधरी का बयान। बीते दिन बिहार विधानसभा के नौवें दिन स्पीकर के द्वारा विधायक लखेंद्र कुमार रोशन को माइक तोड़ने के आरोप में दो दिनों के लिए निलंबित कर दिया गया था। वहीं उनके निलंबन पर बीजेपी नेता सम्राट चौधरी के द्वारा एक बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि यह एक तरफा कार्रवाई है। उन्होंने कहा कि सदन में माले और राजद के विधायकों के द्वारा बीजेपी के विधायकों को गाली देने का काम किया गया था, लेकिन उन पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। सम्राट चौधरी ने कहा कि बीते दिन जिस तरह की स्थिति बिहार विधानसभा में उत्पन्न हुई है, उससे लगता है कि इन लोगों का छह सौ करोड़ रुपए पकड़ा गया है, इसलिए सरकार बौखलाई हुई है। स्पीकर ने एक तरफा कार्रवाई क्यों की, जबकि सदन में जिसने गाली देने का काम किया था उस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई।
डब्ल्यू टी सी फाइनल की तैयारी को लेकर रोहित शर्मा ने किया खुलासा। भारतीय टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच चुकी है। वहीं अब डब्ल्यू टी सी फाइनल की तैयारियों को लेकर रोहित शर्मा के द्वारा खुलासा किया गया है। उन्होंने कहा कि डब्ल्यू टी सी फाइनल हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जो भी फाइनल खेलने वाले हैं हम नियमित रूप से उनके संपर्क में रहेंगे और उनके कार्यभार पर नजर रखेंगे। उन्होंने कहा कि करीब इक्कीस मई तक छह टीमें लगभग प्लेऑफ की दौड़ से बाहर हो जाएंगी। ऐसे में हमारी कोशिश होगी कि जो खिलाड़ी उपलब्ध हो वो लंदन जल्दी पहुंचे और ट्रेनिंग करे। रोहित शर्मा ने कहा कि हम तेज गेंदबाजों को कुछ लाल ड्यूक गेंदें भेजेंगे और अगर उन्हें इससे गेंदबाजी करने का समय मिला तो बेहतर, मगर यह खिलाड़ी पर ही निर्भर करेगा। उन्होंने बताया कि जो खिलाड़ी फाइनल में खेलेंगे वे पहले भी लंदन में खेल चुके हैं और शायद एक दो खिलाड़ी ही होंगे जो लंदन में नहीं खेल पाए हैं, वरना अधिकांश खिलाड़ियों को यहाँ खेलने का अनुभव हासिल है। उन्होंने कहा कि मेरा मानना है कि तैयारी हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह फाइनल मैच है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। मुगल बादशाह अकबर ने पंद्रह सौ चौसठ में जजिया कर हटाया। पंजाब में सन उन्नीस सौ सैंतालीस में दंगे भड़के। पोर्ट लुई वहां के प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ द्वारा उन्नीस सौ चौरासी में स्थित महात्मा गांधी संस्थान में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत सम्मेलन का उद्घाटन किया गया। वोडाफोन और एस्सार के बीच दो हज़ार सात में समझौता संपन्न हुआ। जेल सुधार एवं मानव अधिकारों की रक्षा में उत्कृष्ट योगदान के लिए दो हज़ार आठ में देश की पहली महिला I P S अधिकारी किरण बेदी को जर्मन सम्मान एनी मेरी मेडिसिन के लिए चुना गया। इटली के पोशिलियो में दो हज़ार आठ में महात्मा गांधी की प्रतिमा स्थापित की गई। उन्नीस सौ एक में भारत के महान कुश्ती प्रशिक्षक, कोच व पहलवान गुरु हनुमान का जन्म हुआ। उन्नीस सौ चौंतीस में बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कांसी राम का जन्म हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के पूर्व हॉकी खिलाड़ी अजीत पाल सिंह का जन्म हुआ। उन्नीस सौ तिरालीस में दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री साहिब सिंह वर्मा का जन्म हुआ। उन्नीस सौ चौवन में हिंदी साहित्यकार रमेश राज तेवरीकार का जन्म हुआ। उन्नीस सौ छिहत्तर में अभिनेता अभय देओल का जन्म हुआ। उन्नीस सौ चौरासी में इंडियन रैपर हनी सिंह का जन्म हुआ। दो हज़ार पंद्रह में स्वतंत्रता सेनानी एवं महादेव देसाई के पुत्र नारायण भाई देसाई का निधन हुआ। दो हज़ार नौ में भारत की प्रथम महिला विमान चालक सरला ठकराल का निधन हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे स्वास्थ्य सेवा पर कर के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे स्वास्थ्य सेवा पर कर के बारे में। दरअसल पी आई बी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक ट्वीट में दावा किया गया है कि केंद्र सरकार ने हाल के बजट में स्वास्थ्य सेवा पर पाँच प्रतिशत कर का प्रस्ताव दिया है। पी आई बी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि उनका दावा फर्जी है। ट्वीट के साथ संलग्न पत्र वर्ष दो हजार ग्यारह का है और इसे गलत संदर्भ में शेयर किया जा रहा है। मैसेज भेजने के लिए व्हाट्सएप ने जोड़े नए फीचर। बहुत जल्द व्हाट्सएप यूजर्स को इक्कीस नए इमोजी देने वाली है। फिलहाल ये इमोजी कुछ बीटा टेस्टर्स के लिए लाइव किए गए हैं, जो जल्द आम यूजर्स को भी मिलेंगे। नए इमोजी लेटेस्ट यूनिकोड पंद्रह दशमलव शून्य अपडेट का हिस्सा है। इस बात की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली website W A beta info ने शेयर की है। बता दें कि जिन इमोजी को व्हाट्सएप ने अब लाइव किया है, ये पहले से ही थर्ड पार्टी कीबोर्ड पर मौजूद थे। हालांकि तब यूजर्स इन इमोजी को दूसरे व्यक्ति को नहीं भेज पाते थे। अपडेट आने के बाद आपकी इमोजी लिस्ट में ये इक्कीस नए इमोजी भी ऐड हो जाएंगे। इसमें से तीन हार्ट इमोजी लोगों को खूब पसंद आएंगे।
सतीश कौशिक की हत्या का दावा करने वाली महिला तक पहुंची पुलिस। अभिनेता और निर्माता सतीश कौशिक की मौत सामान्य नहीं है, इस बात का दावा करने वाली सतीश कौशिक के उद्योगपति दोस्त की पत्नी सानवी मालू के पास उनका बयान दर्ज करने के लिए पुलिस उनके वकील राजेंद्र छाबड़ा के मोती नगर स्थित दफ्तर पहुंची। इसके साथ ही महिला की मांग के अनुसार पुलिस के द्वारा इस मामले की जांच करने वाले अधिकारी को भी बदल दिया गया है। दरअसल इस महिला का दावा है कि सतीश कौशिक की मौत संदिग्ध है और उनकी मौत पंद्रह करोड़ रुपए की वजह से हुई है और उन्हें साजिश के तहत मारा गया है। बता दें कि इस महिला ने अपने पति यानी कि सतीश कौशिक के उद्योगपति दोस्त के ऊपर लगाया है। हालांकि सतीश कौशिक के पोस्टमार्टम रिपोर्ट में उनकी मौत का कारण हृदय गति के रुकने को बताया गया है, लेकिन सानवी मालू के द्वारा दिए गए बयान के बाद पुलिस के द्वारा सभी पहलू पर मामले की जांच शुरू कर दी गई है। कोरोना काल में अठारह महीने की महंगाई भत्ते पर वित्त मंत्री का दो टूक जवाब। कोरोना महामारी के प्रकोप के दौरान अठारह महीने तक केंद्रीय कर्मचारियों के रोके हुए महंगाई भत्ते को लेकर सरकार के द्वारा यह साफ कर दिया गया है कि कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को उनका अठारह महीने का बकाया डी ए एरियर नहीं दिया जाएगा। इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि भविष्य में भी इन अठारह महीनों का केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को महंगाई भत्ता और महंगाई राहत की तीन किस्तों का बकाया दिए जाने की सरकार की कोई योजना नहीं है। बता दें कि ये सभी बातें सरकार की ओर से वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी के द्वारा लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान एक प्रश्न के जवाब में कहा गया है। मालूम हो कि उन्होंने यह फैसला महामारी से पैदा हुए आर्थिक नुकसान के कारण लिया है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है बिट्टू कुमार राज, कुश कुमार यादव, सोनू यादव, रंजीत मिश्रा, पंकज कुमार दास, विपिन लाल वर्मा, एच के मल्होत्रा, नुनू गोलू कुमार, राजेंद्र सिंह, मृत्युंजय कुमार, मोहम्मद सैफुल्ला, मोहम्मद सकीर हुसैन, पवन सिंह, प्रहलाद कुमार, इंद्रजीत पंडित दीपक। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आंगनबाड़ी योजना का लाभ लोगों को मिल पा रहा है या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।